Hello everyone, welcome to my channel. आज का हमारा टॉपिक है R K Narayan की biography. ये इंग्लिश लिटरेचर में इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है, तो हम आज इनके बारे में जानेंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं। हिज कंप्लीट नेम, इनका पूरा नाम राशीपुरम कृष्ण स्वामी अय्यर नारायण स्वामी। इनका पूरा नाम था राशीपुरम कृष्ण स्वामी अय्यर नारायण स्वामी। और नीचे मैंने एक छोटा सा नोट लिखा है, उसको भी आप लोग देख लीजिए। In his name R stand for Rasipuram, the name of village in the district of Salem. इनके जो नाम का आर है वो इनके गांव का नाम है और जो सेलम डिस्ट्रिक्ट में आता है। While K stand for Krishna Swami, the name of his father. के जो इनके नाम का है वो इनके फादर के नेम का है, कृष्ण स्वामी इनके फादर का नेम है। चलिए अब आगे चलते हैं। बर्थ, इनकी डेट ऑफ बर्थ क्या है? टेंथ ऑफ अक्टूबर 1906 में इनका बर्थ हुआ था। कहाँ हुआ था? मद्रास में। अब इनके पेरेंट्स का नेम देखते हैं। His father name was Krishna Swami Iyer. इनके पिता का नाम कृष्ण स्वामी अय्यर था, जो कि एक स्कूल टीचर थे। He is the school teacher. अब इनकी स्पाउस या वाइफ का नाम देखेंगे हम। उनका नाम है राजम। इनकी मैरी हुई थी 1934 में और राजम जो थी वो 1939 में इनकी डेड हो गई थी। और एजुकेशन इनकी महाराजा यूनिवर्सिटी से इन्होंने ग्रेजुएशन किया था। 24 एज में इनका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया था। डेथ इनकी थर्टीन्थ ऑफ मई 2001 में हुई थी, जब ये 94 ईयर्स के हो गए थे। चलिए ये तो इनका शॉर्ट इन्फॉर्मेशन हो गया। अब हम जाते हैं इनके ऑनर्स, इन्होंने अपनी लाइफ में क्या-क्या योगदान दिया और उसके लिए इनको क्या अवार्ड मिले। चलिए, in 1960 he was awarded Sahitya Akademi Award for his novel The Guide. इनको 1960 में इनका एक नोवेल था द गाइड, उसके लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड इनको मिला था। सेकंड नंबर पे देखते हैं। He was awarded Padma Bhushan in 1964। इनको 1964 में पद्म विभू पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था। In 1994 the Sahitya Akademi fellowship, उन्नीस सौ चौरानवे में इनको साहित्य अकेडमी फेलोशिप दी गई थी।
In 2000 the Padma Vibhushan, इनको सन 2000 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अब। He was one of eight children, six son and two daughters. He was one of eight children, ये आठ बच्चों में से एक थे, six son and two daughters, जिसमें से छः बेटे थे और दो बेटियां थीं। Narayan was second among the sons. जो R K Narayan थे वो अपने चिल्ड्रंस, मतलब जो उनके पेरेंट्स थे उनके चिल्ड्रंस में सेकंड नंबर पे थे ये। और अगला पॉइंट इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। His maternal grandmother gave him the nickname of Kunchappa. इनकी मैटरनल ग्रैंड मदर, इनको हम नानी कहते हैं, उन्होंने इनको निक नेम दिया, यानी एक घर का नाम दिया। इनका घर का नाम कहीं बाहर किसी को नहीं पता था, बहुत ही मतलब कम चला, सिर्फ इनकी नानी ही इनको बुलाती थी कुंचप्पा। अगला है, अगला पॉइंट हम देखेंगे। Narayan was not a good student. सभी को पता है जो भी आगे चल के अच्छा वर्क कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो वो छोटे से उनकी, अ, जो नींव रहती है वो बहुत ही ज़्यादा वीक रहती है, वो पढ़ाई में अच्छे नहीं रहते। अब देखा जाए आइंस्टीन, वो भी बहुत ही शरारती थे। उन्होंने एक बार क्या किया था, अ, एक बार उन्होंने एक मुर्गी को देखा तो उन्होंने कहा कि ये मुर्गी बैठी है और ये अपने अंडे को से रही है। तो उन्होंने कहा जब ये मुर्गी ऐसा कर सकती तो मैं भी ऐसा ही करूँ। तो वो भी दो तीन अंडे ले आए और उसके ऊपर बैठ गए और अपनी मम्मी से कहते देखो मम्मी मैं इसके ऊपर बैठा हूँ, इससे चूज़े निकलेंगे। तो उस समय, अ, की पोशाक थी, मतलब हाफ पैंट चलते थे, तो उसको नेकर बोला जाता था तब। तो उनकी नेकर गंदी हो गई। अब कपड़े तो मम्मी साफ़ करेंगी, तो उनकी मम्मी ने उनको बहुत डांटा और उस-, उनकी पिटाई भी की थी कि ये मतलब क्या पुलिस, अ, मतलब पुलिस वर्क तुमने किया है, एकदम मूर्खतापूर्वक कार्य किया है। वैसे ये हैं, इन्होंने ऐसा कुछ नहीं, लेकिन ये क्या थे, Narayan was not a good student. ये अच्छे, अ, अपने स्टूडेंट लाइफ में अच्छे नहीं थे। He failed in tenth and twelfth examination. ये अपने टेंथ और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स में फेल हुए थे। In 1930 he graduated from Maharaja University at the age of 24 in 1930। इन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया महाराज, महाराजा यूनिवर्सिटी ऑफ मैसूर से किया था इन्होंने। मिसिंग पॉइंट है ये, यहाँ पे रह गया है, इन्होंने मैसूर से किया था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम। To contribute the financial help, इन्होंने अपने फाइनेंशियल हेल्प के लिए अपने परिवार की He had to work first as a clerk and then as a teacher in a village school. इन्होंने पहले क्लर्क के रूप में काम किया, फिर उसके बाद इन्होंने टीचर की जॉब एक गांव के स्कूल में की थी अपने फैमिली की फाइनेंशियल हेल्प करने के लिए। अगला है, in 1933 Narayan met his future wife Rajam, a 15 years old girl. वो 15 इयर्स की थी तभी अपनी फ्यूचर वाइफ से मिले थे। और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, his first novel Swami and friend 1935 में आई थी ये। Swami and friend is the first of a trilogy of novel written by R K Narayan. इन्होंने फर्स्ट वर्क जो किया था, इन्होंने ट्रायोलॉजी लिखी थी। ट्रायोलॉजी में तीन वर्क रहते हैं हमेशा, तो इनका फर्स्ट नोवेल जो था वो था स्वामी एंड फ्रेंड, 1935 में आया था ये। सेकंड देखते हैं कब आया था। His second and third novel is the trilogy are The Bachelor of Art in 1937 and The English Teacher in 1945. First आया था इनका स्वामी एंड फ्रेंड, उसका नेम था और 1935 में आया था। सेकंड आया इनका the bachelor of art, ये आया 1937 में, एंड द इंग्लिश टीचर ये आया है 1945 में। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम। In 1938 his wife Rajam gave birth to their only child, a daughter named Hema. 1938 में इनकी वाइफ राजम ने एक बच्चे को जन्म दिया, वो डॉटर थी, उसका नेम क्या था? हेमा। चलिए अब अगला देखते हैं क्या पॉइंट है। हम्म, the dark room is a novel written by R K Narayan, publish in 1938। इनकी एक नोवेल है the dark room, वो पब्लिश हुई थी 1938 में। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, his wife Rajam did not know English but she cooperate her husband in his work. इनकी जो वाइफ थी उनको इंग्लिश नहीं आती थी, वो इंग्लिश के बारे में कुछ भी नहीं जानती थी, बट उन्होंने अपने हस्बैंड का, अ, लिटरेरी वर्क में काफ़ी हेल्प की, उनके साथ उनका सपोर्ट किया एंड कॉपरेट किया।
Rajam died of typhoid in 1939 में। इनकी जो डेथ है, कभी-कभी ये क्वेश्चन आ जाता है कि राजम की डेथ किस बीमारी से हुई थी, तो टाइफाइड से हुई थी। ठीक है। Narayan never remarried her death, sorry, Narayan never remarried. Narayan ji ने, R K Narayan ने दोबारा फिर शादी नहीं की। Her death affected Narayan deeply and he remained depressed for a long time. उनकी जब वाइफ की डेड हो जाती हैं उनकी वाइफ, तो उनको बहुत ही ज़्यादा देखते हैं सदमा लगता है, वो डिप्रेशन में आ जाते हैं फॉर अ लॉन्ग टाइम, काफ़ी लंबे समय के लिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, अ, इनकी एक नोवेल है द फाइनेंशियल एक्सपर्ट। ठीक है, द फाइनेंशियल एक्सपर्ट जो है ये आई थी 1952 में, ये भी इम्पॉर्टेंट है, इसको भी नोट कर लीजिएगा। अगला है, अगला क्या है, हम्म, the guide. The guide is a novel, ये भी एक नोवेल थी, 1958 में ये पब्लिश हुई थी, written in English by the Indian author R K Narayan. कभी-कभी एग्जाम में आ जाता है कि इंडियन ऑथर्स के नेम, तो एक तो R K Narayan हो गए हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू हो गए, रविन्द्रनाथ टैगोर हो गए, इस तरह से आप लोग देख लीजिएगा। और सरोजनी नायडू, इनको नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहा जाता है, ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है। उसके लिए सरोजनी नायडू की एक अलग सी वीडियो आएगी, उसको भी मैं डिस्कस कर दूंगी। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट को हम देखते हैं। The novel brought Narayan the Sahitya Akademi Award for English. इनकी जो नोवेल आई थी the guide, उन, उसने क्या किया, साहित्य अकेडमी अवार्ड को <laughs> ब्राउट किया, मतलब एक तरह से उसने जो उनकी गाइड द गाइड नोवेल थी, अ, उसके लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया। The protagonist of this novel is Raju, जो इसका प्रोटोगोनिस्ट था वो था राजू। चलिए अब आगे चलते हैं। He was conferred honorary doctorates from the University of Leeds in 1967, from Delhi University, uh, 1973 and University of Mysore 1976 में इन्होंने कंप्लीट कर लिया। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट हमारा, a year before his death in 2000 he was awarded the Padma Vibhushan. इनकी डेथ हुई थी 2001 में और उसके ठीक एक साल के पहले, हम्म, 2000 में इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था।
और एक और मेन पॉइंट है कि जब thirteen of May two thousand one में ये डेड हुए थे, इनकी एज क्या थी? इनकी एज थी नाइन्टी फोर। ये nineteen ninety four years old थे जब जब ये डेथ हो गई थी इनकी। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। एंड uh, मैंने काफ़ी सारे पॉइंट्स को इसमें क्लियर कर दिया है, बट अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके उसको पूछ सकते हैं। एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Okay, thank you for watching this video. Keep study.